Hi everyone, welcome to learn with me. This is Sheenam Kataria. अगर अभी तक आपने लर्न विद मी को सब्सक्राइब नहीं किया तो please subscribe to learn with me. देखिए, कल IMF और वर्ल्ड बैंक की एनुअल मीटिंग हुई। वहाँ पर IMF की MD managing director Kristalina Georgieva के द्वारा भारत के लिए बहुत बड़ा बयान दिया गया। उन्होंने कहा कि भारत पूरी दुनिया के लिए एक छाप छोड़ेगा। मतलब देखिए, आज का टाइम कैसा टाइम चल रहा है, Russia Ukraine war, China Taiwan पे कब्जा करना चाहता है, पूरा मतलब अगर आप पूरी दुनिया में देखें ना तो कुछ ना कुछ ऐसा गड़बड़ चल ही रही है। इन्फ्लेशन बढ़ रहा है, रिसेशन 2023 में पूरे पूरी दुनिया में आने वाला है। उसमें भारत कहीं ना कहीं एक ब्राइट दिख रहा है, क्योंकि भारत की इकोनॉमी इतनी भी ज़्यादा ग्रो पे नहीं है, बट अगर आप उसे दूसरी कंट्रीज़ के साथ कंपेयर करें ना तो कहीं ना कहीं भारत एक अच्छी ग्रोथ पर खड़ा है। अब जी ट्वेंटी की जो प्रेसिडेंसी है 2023 की, वो भारत करने वाला है। दिल्ली में इसकी मीटिंग होगी। अब इस प्रेसिडेंसी में वर्ल्ड लीडर आएंगे, india को सुना जाएगा और इस मीटिंग में जो IMF और वर्ल्ड बैंक की एनुअल मीटिंग हुई है वहाँ पर यह भी कहा गया है कि पूरी दुनिया को भारत से कुछ सीखना चाहिए। बहुत सारी चीज़ें हैं जो कई कंट्रीज सीख कर आगे बढ़ सकती हैं। यहाँ पे देखिए, India is headed to lead the G20 countries from the position of strength and will leave a mark on the world for years to come during its next year's presidency. जब वो 2023 की प्रेसिडेंसी करेगा तो यहाँ पे वर्ल्ड लीडर आएंगे और india बहुत सारी कंट्रीज़ के लिए एक छाप छोड़ के जाएगा। बहुत सारी कंट्रीज़ india से बहुत कुछ सीख सकती हैं। ये IMF की मैनेजिंग डायरेक्टर क्रिस्टालिना जॉर्जीवा के द्वारा ये कल कहा गया है। India will assume the presidency of the G twenty for one year. India की जो प्रेसिडेंसी है वो स्टार्ट हो जाएगी दिसंबर 1 2022 से, पूरा एक साल रहने वाली है और 9 और 10 सितंबर 2023 को दो दिन ये, अ, मीटिंग होगी न्यू दिल्ली में। यहाँ पे आप देखिए, speaking to the reporters here on the sidelines of the annual meeting, ये क्या थी, IMF और वर्ल्ड बैंक की एनुअल मीटिंग चल रही थी, वहां पे भारत के लिए ये बयान दिए गए हैं। और जॉर्जीवा के द्वारा जो IMF की मैनेजिंग डायरेक्टर हैं उन्होंने ये कहा है, India deserves to be called a bright spot on this otherwise darker horizon. कितनी डार्कर होरिजन है, पूरा जियो पॉलिटिकल में देखें तो कितनी हड़बड़ी चल रही है ना। इन्फ्लेशन बढ़ गया है, यूके में अगर आप देखें तो कॉस्ट ऑफ लिविंग क्राइसिस चल रहा है, सिचुएशन बड़ी ख़राब है, यूएस की इकोनॉमी भी डाउन हो रही है, उसमें india एक ब्राइट स्पॉट दिखाई दे रहा है। Because it has been a fast growing economy even during this difficult time. इस डिफिकल्ट टाइम, टाइम में भी वो ग्रो करता जा रहा है। But most importantly this growth is underpinned by structural reforms.
ऐसा क्या किया है भारत ने कि भारत दूसरी कंट्री के कंपैरिजन में बहुत अच्छा खड़ा है? उसका सबसे मेन कारण है स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स। अब structural reforms prominent among the structural reform. अगर स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स में भी सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण बात की जाए किसमें भारत बढ़ चढ़कर आगे आया तो वह है डिजिटलाइजेशन। हाँ, भारत ने डिजिटलाइजेशन की तरफ बहुत ज़्यादा काम किया है। एक डिजिटल हो जाना सारी सर्विसेज में, वो बहुत बड़ी बात है। This has indeed been a huge factor for India success. अगर india आज सक्सेस लेके खड़ा है, सफलता पे खड़ा है, दूसरी कंट्रीज से कंपेयर किया जाए तो उसका मेन कारण ही ये है कि भारत डिजी सॉरी <coughs> डिजिटलाइजेशन की तरफ बहुत आगे बढ़ रहा है। And so the country is now stepping into the taking the lead on G20 from that position of strength, which makes me strongly believe that we will see India leaving mark on the world for years to come during. वही बात सेम लिखी गई है। india 2023 की प्रेसिडेंसी करेगा और वो पूरी दुनिया के लिए एक छाप छोड़ेगा। पूरी दुनिया भारत से बहुत कुछ सीख के आगे बढ़ सकती है। अब यहाँ पे बात की गई है रिन्यूएबल एनर्जी की। देखिए, भारत ने इसमें बहुत तरक्की की है। India has really leapfrogged in terms of solar and other forms of renewable energy. हमने इस पे बहुत ज़्यादा काम किया है। भारत के कुछ टारगेट भी हैं इस एनर्जी में। और यहाँ पे जो IMF की मैनेजिंग डायरेक्टर उनके द्वारा ये भी कहा गया है कि मैं ये सारा कुछ आने वाले सालों में देखने के लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ और मैं बहुत ज़्यादा श्योर हूँ कि जो भारत रिन्यूएबल एनर्जी में आगे बढ़ रहा है, जो india के 1.4 बिलियन के करीब लोगों को भारत पे एक दिन प्राउड होगा। तो ये बहुत बड़ी बात है जब इतने बड़े लेवल पर भारत की तारीफ की जाए, इससे भारत को बहुत ज़्यादा फ़ायदा भी होगा। अब देखो, पूरी दुनिया भारत पे एक तरह से ये न्यूज़ सुनेगी, आगे जाके और विश्वास करेगी, एक्सपोर्ट हमारा बहुत ज़्यादा बढ़ेगा, ओवरऑल भारत को इस चीज़ों का बड़ा ज़्यादा फ़ायदा होगा और भारत को आगे और भी सुधार में अपने आप को वैसे ही बनाए रखना है ताकि हम आगे जाके और उन्नति कर सकें। तो हमें प्राउड है अपने भारत पर। Thank you for watching this. Like, share and subscribe for more current update. Please like कर दिया करो, वीडियो को शेयर भी कर दिया करो, सब्सक्राइब भी कर दिया करो। आपका एक सब्सक्राइब करने से कुछ नहीं जाता।